Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का लेक्चर वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आपके हिस्ट्री सब्जेक्ट का आखिरी चैप्टर, जिसका नाम है दोस्तों chapter number 14, formation of state of Maharashtra. यानी इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं ये जो महाराष्ट्र हमारा जो अपना स्टेट है, हमारा जो राज्य है, इसमें किस प्रकार इसकी स्थापना हुई थी। क्योंकि जैसे कि आप जानते हो यार, इंडिपेंडेंस होने के पहले महाराष्ट्र नाम का कोई स्टेट नहीं था, ठीक है। जैसे बड़े बड़े स्टेट्स आपको सुनाई जो देते थे वो कैसे सुनाई देते थे, बेसिकली दक्कन, ठीक है ना। ये जो महाराष्ट्र जो अंडर में आता था किसके आता था, दक्कन करके एक जगह बोलते थे, दक्कन हो गया, ऊपर दिल्ली एक शहर का नाम था, उस प्रकार ऐसे नाम थे। ऐसे स्टेट्स जो है ना वो इसका नामकरण बाद में हुआ। तो एक्चुअल में ये मराठा जो महाराष्ट्र जो स्टेट है उसका नामकरण कैसे हुआ, इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ, इंडिपेंडेंस होने के बाद खास करके क्या चीज़ हुआ, ये सभी चीज़ की जानकारी आपको आज इस वीडियो के स्टोरी के फॉर्म में मिलने वाली है, ठीक है। तो ये वीडियो को आप लोग को एंड तक देखना है, तभी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा। तो हम स्टार्ट करेंगे। तो पहला लेक्चर आज होने वाला है। आज हम लोग सिर्फ बैकग्राउंड के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। फिर जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ेगा, चैप्टर आगे बढ़ेगा, दो तीन लेक्चर्स के अंदर ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो बने रहना हमारे साथ बस। और आप लोग को एक और चीज बता दूं, आप लोग का पूरा सिलेबस पहले ही कंप्लीट हो गया है, तो जाके वो भी देख सकते हो। साइंस मैथ्स जो भी है, एसएसटी का जो भी है कंप्लीटेड है, प्लीज जाओ अच्छे से पढ़ाई करते रहो, आप लोग का पढ़ाई कंटिन्यूस होता रहना चाहिए, ठीक है दोस्तों। और साथ ही में आप लोग को अगर नहीं पता है तो हमने एक न्यू चैनल भी लॉन्च किया है, JR tutorial national study, जिसमें हम सीबीएसई बोर्ड के लिए एनिमेशन के साथ वीडियो डाल रहे हैं, तो वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको उसमें कुछ नॉलेज लेना रहेगा तो आप ले सकते हो, ठीक है। maharashtra board के लिए और भी नई नई चीजें मैं लाऊंगा, टेंशन मत लेना, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें आप लोग के लिए भी आने वाली है, तो उसके लिए तैयार रहना और मोटिवेटेड रहना। आपके राहुल सर है हमेशा आपके साथ, ठीक है। चलिए शुरुआत कर लेते हैं, तो लेट नहीं करेंगे। तो सबसे पहले एक एग्जाम्पल के तौर पे अगर बात करें कि जैसे ही हमें आज़ादी मिल गई, ठीक है ना, हमारे इंडिया को जैसे ही इंडिपेंडेंस मिल गया, तो इंडिपेंडेंस मिलने के बाद क्या हो गया ना कि बहुत सारे जो स्टेट्स थे उसमें प्रिंसली स्टेट्स थे, तो वो क्या कर रहे थे, अपने अपने स्टेट्स को मना कर रहे थे कि हम इंडिया में शामिल नहीं हो पाएंगे। तो इस प्रकार से स्टेटमेंट था उनका, और जो हमने पहले भी इस चैप्टर के अंदर पढ़ा है, मतलब इसके पहले के जो चैप्टर्स थे उसमें हमने डिस्कस किया था। तो बहुत ज़्यादा डिमांड जो था वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया था कि किस प्रकार जो अलग अलग स्टेट्स है उसको हमारे इंडिया के अंदर शामिल किया जाएगा। तो one of the state was Maharashtra. Maharashtra नाम नहीं था, लेकिन ये जो एक स्टेट था, ये जो पूरा राज्य था, इसमें जो पीपल थे वो ज़्यादातर लोग मराठी स्पीकिंग पीपल थे, यानी they know the Marathi language. तो नॉर्मली क्या होने लगा कि इसकी एक डिमांड बढ़ने लगी कि जो भी हमारे इंडिया में जो अलग अलग राज्य है, क्यों ना इन राज्यों को उसके लैंग्वेज के हिसाब से उसको बांट दिया जाए। यानी कि अगर कोई मराठी बोलने वाले लोग हैं तो उनको एक साथ एक राज्य में डाल दिया जाए और वो राज्य का नाम महाराष्ट्र रख दिया जाए। बंगाली बोलने वाले लोग को बंगाल नाम रख दिया जाए, ठीक है ना। ऐसे कई सारे लिंग्विस्टिक के हिसाब से, यानी लैंग्वेज के हिसाब से राज्य जो है उसको बनाया जाए। तो नॉर्मली ये जो मराठी स्पीकिंग पीपल है, जो लोग थे जो मराठी में बात करते हैं, तो वो जो है ना संयुक्त महाराष्ट्र मूवमेंट, यानी एक आंदोलन था। क्या था? संयुक्त महाराष्ट्र मूवमेंट। देखो ध्यान से, संयुक्त महाराष्ट्र मूवमेंट, ये बहुत ही बेहतरीन आंदोलन, संयुक्त महाराष्ट्र मूवमेंट एक आंदोलन था जिसमें बेसिकली क्या होने लगा था कि ये 1946 यानी कि आजादी के जस्ट एक साल पहले से ही इसकी शुरुआत हो गई थी और लोगों ने इस चीज का डिमांड करने लगा था। देखो ये सब स्टोरी आपको पता थी क्या? हमें पता है आजादी मिल गई, महाराष्ट्र बन गया, लेकिन आपको ये चीज नहीं पता होगी दोस्तों कि महाराष्ट्र नहीं बना था, महाराष्ट्र को बनाया गया कुछ लोगों ने आंदोलन करके एंड कुछ बहुत सारे वीर लोग ने मिलके। सिर्फ महाराष्ट्र नहीं, ऐसे पूरे इंडिया के अलग अलग जो स्टेट्स है वो सबके बारे में अगर मैं बात करूँ तो ठीक है। तो बहुत सारे अलग अलग चीजें हो रही थी क्योंकि उस टाइम पे ऐसा था कि ब्रिटिश भी हम पे राज कर रहे थे, तो ब्रिटिश से भी हमें आज़ादी चाहिए, अंग्रेज चले जाओ हमारे देश से, तो इस प्रकार के कई सारे आंदोलन वगैरह हो रहे थे, ठीक है। एंड फाइनली एक समय आ गया फर्स्ट ऑफ मे 1960, ठीक है ना। आप जानते होंगे कि फर्स्ट मे 1960 को महाराष्ट्र जो स्टेट है उसको अलग कर दिया गया, अलग मतलब उसको एक नाम दे दिया गया महाराष्ट्र, जो राज्य है वो रहेगा specially for the Marathi speaking people, उन लोगों की कम्युनिटी के हिसाब से महाराष्ट्र निर्माण कर दिया गया। और इसीलिए आप जानते हो दोस्तों कि हमारा जो महाराष्ट्र डे है वो भी एक मई को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। आपको पता है ना हमारे महाराष्ट्र बंद होता है एक मई के दिन, वन मई के दिन महाराष्ट्र बंद होता है। क्यों? महाराष्ट्र डे, कैलेंडर में जाके देख लेना, ठीक है ना, उसमें लिखा रहेगा महाराष्ट्र डे, बैंक हॉलीडे होता है। क्यों? क्योंकि यार इस तारीख को 1960 के दिन महाराष्ट्र जो है वो बना था, मतलब नाम दिया गया था, एक राज्य को नाम दिया गया था, ठीक है। अब इसके पीछे का बैकग्राउंड क्या है वो भी थोड़ा स्टडी करेंगे, क्या है इस चीज के पीछे बैकग्राउंड। तो ये सभी चीज डिटेल में हम बारीकी से आपको समझाएंगे, वीडियो को एंड तक देखते रहना तभी आपको समझेगा, ठीक है। तो बैकग्राउंड के हिसाब से बात करें, स्टार्टिंग से ही बीसवीं सदी जब थी, जब हमें आजादी नहीं मिली थी, तो ट्वेंटीथ सेंचुरी के टाइम से ही ये मुहिम चल रही थी कि लैंग्वेजेस के आधार पे जो स्टेट है उसको बनाया जाएगा। इस प्रकार से ऐसे कई सारे लोग, जितने भी स्कॉलर व्यक्ति होते हैं, हिस्टोरियंस होते हैं, बड़े बड़े एक्सपर्ट्स जो होते हैं, पॉलिटिशियंस होते हैं, इनका अलग अलग तरीके से मानना था। और पहले से ही बहुत सारी कोशिश की जा रही थी, खासकर महाराष्ट्र को लेकर जितने भी मराठी स्पीकिंग पीपल है उनका यूनिफिकेशन हो जाए, यानी कि यूनाइट हो जाए, सब आपस में मिलकर एक राज्य बना ले, इस प्रकार से चीजें जो है वो चल रही थी, ठीक है। तो 1911 में सेम जो ये बात जब ब्रिटिश तक पहुंची थी, जब ये बात 1911 में ब्रिटिश तक जब पहुंची थी, सेम बंगाल का पार्टीशन को लेके भी इस मुद्दे को उठाया गया था, ठीक है ना, बंगाल को पार्टीशन किया जाएगा इस प्रकार से, तो वो ऑलरेडी सस्पेंड कर दिया गया था, मतलब वो मुद्दे को हटा दिया गया था। एंड इसीलिए यहां पे जो एनसी केलकर करके व्यक्ति थे, ठीक है ना, एनसी केलकर, देखो ध्यान से, एनसी केलकर करके व्यक्ति थे, वो तो यही चाह रहे थे कि उन्होंने नॉर्मली जो इतने भी एंटायर मराठी स्पीकिंग पॉपुलेशन है, जो जो मराठी बोलते हैं, वो एक एक साथ एक ही छत के नीचे आ जाए। छत के नीचे आना मतलब एक ही राज्य में आ जाए, ठीक है ना। तो इस प्रकार से लोग ने बोला कि यार जितने भी हमारे पूरे भारत में, सिर्फ महाराष्ट्र नहीं पूरे देश में जितने भी ऐसे लैंग्वेजेस बोलने वाले लोग हैं उनको क्यों ना एक साथ करके और स्टेट्स के नाम दे दिया जाए, तो आप लोग के लिए भी हो जाए, ईजी हो जाएगा, और हमारा जो पूरा इंडिया है वो डाइवर्सिफाई भी हो जाएगा, क्योंकि विभिन्न प्रकार के लोग, विभिन्न प्रकार की भाषाएं बोलने वाले लोग और उनके विभिन्न प्रकार के राज्य, इस हिसाब से कितना सुंदर लगेगा। आज भी हम लोग जो स्टेट स्टेट के नाम से जानते हैं वो हम लोग लैंग्वेजेस के नाम से जानते हैं ना। महाराष्ट्र में मराठी स्पीकिंग पीपल, गुजरात में गुजराती स्पीकिंग पीपल, पंजाब में पंजाबी स्पीकिंग पीपल, बंगाल में बंगाली स्पीकिंग, उड़ीसा में उड़ीसा पीपल, उड़ीसा उड़िया लैंग्वेज, इस प्रकार के कई सारे आप समझ पा रहे हो ना। तो ये कितना खूबसूरत तरीके से बनाया गया, आप समझ पा रहे हो इस चीज को। और ये शायद हमारे बच्चे नहीं जानते, कहीं ना कहीं हिस्ट्री के बुक में ये गुम हो गया है। And that's why we are trying to like आपको टीच करने की कोशिश कर रहा हूं, आपको आपको मेहनत करके सिखाने की कोशिश कर रहा हूं। भले ही मेरा सब्जेक्ट नहीं है, आप जानते हो कि I am not a professional history teacher, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूं कि आपको इतनी बेहतरीन तरीके से स्टोरी फॉर्म में कुछ चीजें बताया जाए जो आपको पता होनी चाहिए एज ए इंडियन सिटीजन। आपको एक नागरिक होने के तौर पर पता होना चाहिए, तभी तो आप अपने बच्चों को बता पाओगे ना दोस्तों। तो पढ़ाई इसीलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। फिर साथ ही में क्या हो गया कि एक 1915 में आपको पता है एक महान व्यक्ति हमारे 1915 में एक महान व्यक्ति जिनका नाम था लोकमान्य तिलक, बहुत फेमस व्यक्ति, बहुत हम मानते हैं, खासकर मराठी स्पीकिंग पीपल बहुत मानते हैं। तो लोकमान्य तिलक ने ना ये बहुत पहले ही मुद्दा उठाया था। लोकमान्य तिलक ने क्या कहा था यहाँ पे, उन्होंने बोला था कि जितने भी मराठी स्पीकिंग है पीपल है उनको क्यों ना एक साथ करके एक राज्य घोषित कर देना चाहिए। लेकिन एक्चुअली उस टाइम पे भी क्या चल रहा था ना, जो हमारा इंडिपेंडेंस था वो हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे आप लोग से भी जानना है क्या हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट होगा। आज अगर मेरी जान कहीं जा रही है फॉर एग्जांपल के तौर पे, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि मुझे खाना खाना इंपॉर्टेंट है, तो मेरे लिए वो इंपॉर्टेंट है। तो उसी प्रकार उस टाइम पे देश में इंडिपेंडेंस, देश का इंडिपेंडेंस ज्यादा इंपॉर्टेंट था एज कंपेयर टू एक स्टेट बनाना। तो हमारे देश का आजादी हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ब्रिटिश ने कब्जा करके रखा था। तो इसीलिए उस टाइम पे ये जो मुद्दा था लोकमान्य तिलक ने जो उठाया था वो थोड़ा सा उनको बाजू में करना पड़ा, साइड में करना पड़ा। लेकिन ये मुद्दा फिर आया, कब आया, एक टाइम के बाद जब हमें आजादी मिल गई। तो इसीलिए यहां पे क्या हो गया कि ट्वेल्थ ऑफ मई 1946 में क्या हो गया कि साहित्य सम्मेलन, ठीक है, जो होता है नॉर्मली बेलगांव में हुआ था, वहां पे क्या हो गया कि एक इंपॉर्टेंट रिजोल्यूशन पास किया गया, एक चीज पास की गई जिसमें संयुक्त महाराष्ट्र जो था, यानी कि महाराष्ट्र को यूनाइट किया जाएगा, मराठी स्पीकिंग पीपल से यूनाइट किया जाएगा, वो जो कानून था वो पास हुआ। कानून मतलब एक तरीके से रिजोल्यूशन पास हुआ, प्रस्ताव जिसको हम लोग बोलते हैं, प्रस्ताव पास हुआ कि हाँ ये हम कर सकते हैं। और इसीलिए यहां पे हमें टॉपिक जो पढ़ना है वो है दोस्तों संयुक्त महाराष्ट्र परिषद, महाराष्ट्र परिषद, ठीक है। अब देखो यहां पे संयुक्त महाराष्ट्र परिषद ये क्या है। अब बेसिकली अगर बात करें संयुक्त महाराष्ट्र परिषद में, तो नॉर्मली 28 जुलाई के दिन उस टाइम पे यहाँ पे महाराष्ट्र एकीकरण परिषद, यानी कि एकीकरण मतलब यूनिफिकेशन, ठीक है ना, महाराष्ट्र एकीकरण, एकीकरण मतलब महाराष्ट्र में जितने पीपल है उसको एक करना है, एकीकरण परिषद यहाँ पे इसको बनाया गया ताकि जितने भी लोग हैं उसको यूनाइट किया जाए और एक स्टेट जो है वो अलग से बनाया गया है। तो उस टाइम पे एक मीटिंग कंडक्ट करी गई थी मुंबई के अंदर और एक शंकर राव देव थे उस टाइम पे, वो प्रेसिडेंट थे। कौन थे? शंकर राव देव, ये भी आपको याद रख लेना है। और साथ ही में क्या हो गया, एक रिजोल्यूशन, एक प्रस्ताव को पास किया गया था वहां पे कि उसके अंदर जितने भी स्टेट है उसको एक कर दिया जाए, यानी कि जितने भी मराठी स्पीकिंग पीपल है उसको जहां जहां पे वो रहते हैं रीजन के हिसाब से, ऐसा नहीं कि एक साथ उनको बुलाया जाए, ऐसा नहीं, जहां जहां रहते हैं। जैसे कि आज के डेट में मुंबई में कोई रहता है, ठीक है, मराठी स्पीकिंग रीजन है तो उसको भी महाराष्ट्र में ले लो। पुणे में कोई रहता है, मराठी स्पीकिंग पीपल है, उसको भी महाराष्ट्र में ले लो। तो इस प्रकार से वो बॉर्डर डिसाइड किया गया, ठीक है ना, महाराष्ट्र का। तो सो that जितने भी मराठी स्पीकिंग रीजन होंगे, नॉट पीपल, रीजन, वो रीजन को एक साथ मिलकर एक राज्य बनाया जाएगा, यानी एक स्टेट बनाया जाएगा, वन स्टेट बनाया जाएगा, और उसके हिसाब से चीजों का निर्माण होगा। और ऐसे हर जगह हुआ, सिर्फ महाराष्ट्र नहीं, ऐसे हर जगह पूरे इंडिया में हर जगह इस प्रकार से चीजें जो है वो बनाई गई, ठीक है। तो जैसे कि मराठवाड़ा हो गया, साथ ही में मुंबई हो गया, ठीक है ना, गोमंतक हो गया, इस प्रकार से सही सब बहुत सारी चीजें जो है वो लेते लगी। फिर इसीलिए एक कमीशन बनाया गया जिसका नाम था डार कमीशन, ठीक है। अब ये डार कमीशन क्या है वो हम लोग डिस्कस करेंगे और इसके आगे की चीजें हम लोग आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताएंगे। तो डार कमीशन क्या था, तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो गया, 17 जून 1947 के दिन, देखो कब की बात है, आजादी से जस्ट एक महीना पहले की बात है, एक डेढ़ महीना पहले। तो 17 जून 1947 में हमारे देश के पहले जो प्रेसिडेंट थे दोस्तों, जिसका नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये आप जानते होंगे। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जो था ना, उन्होंने डार कमीशन को एस्टैब्लिश किया था और उसमें उसके जो चेयरमैन थे उस टाइम पे कौन थे, जस्टिस एस के डार, जो चेयरमैन, और जो जस्टिस, जस्टिस मतलब मुख्यालय, मुख्याधीश, जिसको क्या बोलते हैं उसको हम लोग, जज, जज बोलते हैं ना, जस्टिस। तो जस्टिस एस के डार थे, उनका नाम एस के डार, और इसीलिए इस कमीशन का जो नाम रखा गया था वो डार कमीशन रखा गया था, क्योंकि उसके जज कौन थे, मेन जो न्याय देने वाले, जो मेन फैसला करने वाले आदमी कौन था, एस के डार था। That's why it is called as the Dhar commission. तो लिंग्विस्टिक प्रोविंस के हिसाब से, यानी भाषा बोलने के हिसाब से राज्य बनाना, इस प्रकार से जो पास होने लगा, मतलब ये प्रस्ताव रिजोल्यूशन आने लगा। तो यहाँ पे 10 दिसंबर 1948 के दिन क्या हो गया बेसिकली कि जो डार जो कमीशन है उसके रिपोर्ट यहाँ पे सबमिट की गई, एंड वो डार कमीशन के हिसाब से इस चीज को बोले कि ये चीज पास नहीं हो सकता, मतलब इसको हम नहीं करेंगे, मतलब प्रस्ताव जो दिया गया था वो नॉर्मली वो प्रस्ताव जो है अनसॉल्व रहा, यानी कि इसका आंसर एक्चुअली में नहीं मिल पाया, और इसीलिए कई सारे और कमेटी बनाने पड़े, कई सारे और जस्टिस आने पड़े। तो उसके लिए बनाया गया दोस्तों एक और कमेटी जिसको बोलते हैं जेवीपी, ठीक है ना। तो जेवीपी कमेटी क्या है, किस प्रकार से फिर फाइनली महाराष्ट्र बना, किस प्रकार से मूवमेंट हुआ, क्या क्या उसमें आया, ये सभी कई सारे ऐसे मुद्दे हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे। और जो आगे का पार्ट है महाराष्ट्र किस प्रकार फॉर्मेशन हुआ वो हम सब लाएंगे आपके लिए, लेकिन आप लोग को थोड़ा वेट करना पड़ेगा, वो हम लाएंगे आपके लिए लेक्चर नंबर 2 में। तो आप लोग बस हमारे साथ इंतजार करना, क्योंकि हम, आपको पता है मेरा नेचर आपको पता है, मैं हर दिन आपके लिए वीडियोस बनाता हूँ, यानी कि आज आपको वीडियो मिला है तो हो सकता है अगले दिन ही आपको ये दूस-, इसका दूसरा पार्ट भी मिल जाए। तो आप लोग बस बने रहना प्यार से, हमारे को प्यार दिखाते रहना, क्योंकि आप लोग के प्यार से ही मेरा घर चलता है दोस्तों, ठीक है। तो प्यार जो है दिखाते रहना, मोटिवेशन मेरा आता रहेगा और मेरा मोटिवेशन आप लोग के लिए रहेगा हमेशा तौर पे। मैं चाहता हूं कि आप लोग दोस्तों हमेशा मुझे सपोर्ट करते रहो और आप लोग के लिए हम हमेशा खड़े रहें, चाहे कोई भी स्टैंडर्ड में चले जाओ, हर चीज हम आपके लिए लेकर आएंगे, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो मैं समाप्त करता हूं। Thank you so much guys for watching this video. उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये हमारा प्रयत्न जो हमने बताने की कोशिश की है अगर पसंद आया दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों एंड शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, जितना हो सके उतना शेयर कर देना। साथ ही में दोस्तों फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.